Hello friends, make money trading academy में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे हेड एंड शोल्डर पैटर्न के बारे में कि हेड एंड शोल्डर पैटर्न होता क्या है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है और इसे हम कब ट्रेड करते हैं, ठीक है। और हेड एंड शोल्डर पैटर्न जो है वो दो है, मैं आपको उसके बारे में भी एक्सप्लेन करूंगा। एक बुलिश सिग्नल देता है और एक बेयरिश सिग्नल देता है, ठीक है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो पहले हम समझ लेते हैं कि हेड एंड शोल्डर पैटर्न होता क्या है, ठीक है। तो आइए एक बार देख लेते हैं। मैं काम करता हूँ, मैं गूगल में सर्च कर लेता हूँ, तो आप लोग भी देख सकते हैं। गूगल में हेड एंड शोल्डर पैटर्न आप डालिए तो कोई भी एक ऐसे निकाल लेता हूँ, आपको दिखा देता हूँ। ये डायग्राम देख लीजिए, डायग्राम से ही आपको थोड़ा समझ में आ जाएगा, ठीक है। जस्ट अ सेकंड, पकड़ लीजिए, मैं ये निकाल लिया हेड एंड शोल्डर, ठीक है। अगर आप लोग इस डायग्राम को देख पा रहे हैं तो मैं इसे बड़ा कर लेता हूँ, कोई और क्लियर पिक्चर लेता हूँ। ये वैसे तो मैं चार्ट में ही दिखा सकता हूँ, आज head and shoulder pattern form हुआ था। एनीवे चलिए मैं ये दिखाता हूँ। देखिए, हेड एंड शोल्डर पैटर्न जो मैं बात कर रहा हूँ, जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं, जो टॉपिक ही है आज का हेड एंड शोल्डर पैटर्न, ठीक है। अब एक होता है हेड एंड शोल्डर पैटर्न जो कि बुलिश बाइंग बाइंग साइड की तरफ होता है, और एक होता है inverted head and shoulder pattern जो कि बियरिश होता है, ठीक है। सॉरी, इन्वर्टेड जो होता है वो होता है बुलिश, और जो सिर्फ हेड एंड शोल्डर होता है वो होता है बियरिश, ठीक है। तो अभी दिखाता हूँ, जैसे ये चार्ट में आप दे, यहाँ देख पा रहे हैं, ठीक है, ये आप देख पा रहे हैं बना हुआ है यहाँ पर। ये ओवरऑल जो आप डायग्राम देख रहे हैं इसमें, ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न से कहते हैं, ठीक है। हेड एंड शोल्डर पैटर्न क्या है, ये आप अगर आप एक इंसान को पकड़ें, एक इंसान को पकड़ें तो उसका एक लेफ्ट शोल्डर होता है, फिर बीच में उसके हेड होता है, राइट, फिर राइट हैंड साइड में उसका राइट शोल्डर होता है। हम अगर अपनी बात कर लें तो हम हमारा किस तरह का बनावट है, हमारा एक लेफ्ट शोल्डर है, एक राइट शोल्डर है और बीच में हमारा नेक है, है ना। और ये जो बीच में जो यहाँ पर है इसे हम लोग कहते हैं नेक लाइन। ये जो लाइन है ना, इसे नेक लाइन कहते हैं, जिसे हमारे गर्दन को पकड़ ले, हेड को पकड़ लीजिए, ये जो गर्दन जो है और शोल्डर जो है, इसको जो बीच में जोड़ता है वो क्या है, ये नेक है, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं नेक लाइन, ठीक है। अब मैं आ जाता हूँ चार्ट पे, तो चीज़ें क्लियर होंगी जल्दी। आप पहले पकड़ लीजिए, इसे मैं रिमूव कर देता हूँ, ठीक है।
तो हेड एंड शोल्डर जो है, मैं एक ऐसे ही रफली बना देता हूँ, थोड़ा एक आइडिया रहेगा आप लोगों को। हेड एंड शोल्डर जो है ऐसे एक रहता है, ठीक है, ऐसे एक लेफ्ट शोल्डर बनता है, फिर हेड बनता है और देन राइट शोल्डर बनता है, ठीक है ना। ये हो गया हमारा left shoulder, this one is our right shoulder and this one is head, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ, लेफ्ट शोल्डर है ये एंड दिस इज हेड, और ये हमारा राइट शोल्डर है, ठीक है। और इसे हम क्या कहते हैं, नेक लाइन, जो कि कनेक्ट करता है, ठीक है। ये है नेक लाइन जो कि लेफ्ट शोल्डर को, राइट शोल्डर को और हेड को कनेक्ट करता है हमारा ये नेक लाइन, ठीक है। तो इस ओवरऑल पैटर्न को हम लोग कहते हैं हेड एंड शोल्डर पैटर्न, ठीक है। तो ये जो हेड एंड शोल्डर पैटर्न होता है ये है बियरिश सिग्नल देता है, ठीक है, ये हमें बियरिश सिग्नल देता है, ठीक है, बियरिश सिग्नल देता है। और हेड एंड शोल्डर जो है इसे हम लोग रिवर्सल पैटर्न भी कहते हैं, रिवर्सल, रिवर्सल पैटर्न भी कहते हैं। रिवर्सल पैटर्न क्या होता है? रिवर्सल पैटर्न ये होता है कि जब कोई एक ट्रेंड जो चल रहा हो पहले से, ठीक है, और जब वो अचानक से चेंज होता है तो उसे हम लोग कहते हैं रिवर्सल पैटर्न, ठीक है। आप लोगों को उम्मीद करता हूँ पता होगा, ट्रेंड के बारे में पता होगा, ठीक है। अप ट्रेंड किसे कहते हैं, डाउन ट्रेंड किसे कहते हैं, साइडवेज किसे कहते हैं, आप लोगों को पता होगा, ठीक है ना। फिर भी मैं एक थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। अगर एक ट्रेंड ऐसे चल रहा है, higher high higher low, then higher high higher low, higher high higher low, higher high higher low, ठीक है। इस फॉर्मेशन में अगर जा रहा है हायर हाई हायर लो, ठीक है, हायर हाई एच एच कर देता हूं तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा, एच एच मतलब हो गया हायर हाई, और एच एल कर लेता हूं तो समझ में आ जाएगा आपको हायर लो। तो higher high higher low higher high higher low, ये कब चलता है? इस फॉर्मेशन में मार्केट कब चलता है? कोई मुझे बताएगा कब चलता है? ये चलता है जब अप ट्रेंड चल रहा होता है, है ना, जब अप ट्रेंड चल रहा होता है। और जैसे ही क्या है, ये अप ट्रेंड जो है, ये ट्रेंड जब रिवर्स होता है, जिसे मैंने कहा रिवर्सल पैटर्न जिसे कहा मैंने, जब ये रिवर्स होगा तो क्या होगा, इस Trend line को तोड़ेगा, इस Trend line को तोड़ेगा, फिर एक लोअर हाई बनाएगा, एक लोअर हाई बना। अभी क्या था, अभी तक जितने भी हाई थे वो पिछले हाई से ऊपर थे, ये इस हाई से ये वाला हाई ऊपर था, इस हाई से ये हाई ऊपर था, इस हाई से ये हाई ऊपर था, है ना। अब जैसे ही इसने Trend line तोड़ा और अगला जो स्विंग हाई बन रहा है वो इसको नहीं तोड़ पा रहा है, मतलब प्रीवियस जो हाई है इसे तोड़ नहीं पा रहा है। यहाँ हाई बनाया और इसके बाद नीचे आ गया, तो अब जो है इसे हम कह सकते हैं लोअर हाई।
एल एच कर लेते हैं, लोअर हाई, ठीक है, और ये हो गया लोअर लो। अब फिर ऐसे बनेगा lower high then lower low. तो इसका मतलब हो गया कि अब यहाँ जैसे ही ये Trend line टूटता है और एक रिटेस्ट होता है, रिटेस्ट इसीलिए कहते हैं कि यहाँ से ट्रेंड अब चेंज होने वाला है। उसके बाद जब इसे तोड़ के नीचे आता है, इस स्विंग को तोड़ के जब नीचे आता है, तो हम लोग कंफर्म हो जाते हैं कि अब ट्रेंड रिवर्स हो गया, ट्रेंड रिवर्स हो गया। तो इसे ही हम कहते हैं रिवर्सल पैटर्न, ठीक है। तो अभी तक ये था अप ट्रेंड, अब यहाँ से हो गया ये डाउन ट्रेंड, ठीक है, अब यहाँ से ये हो गया डाउन ट्रेंड, राइट। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आप लोगों को सबको क्लियर है, है ना। तो इसे तो पहले मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया आपका Head And Shoulder Pattern, ठीक है। इसे हम ट्रेड कब करेंगे, ट्रेड कैसे लेंगे, उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। और ये Head And Shoulder Pattern जो है, बस आप लोगों को याद करना नहीं है कि हाँ हेड एंड शोल्डर है, रट लिया, हाँ, कल कोई एग्जाम में नहीं आने वाला है, ये किसी एग्जाम में नहीं आएगा, क्योंकि आपको ट्रेड करना है, आपको पैसे कमाने हैं, है ना। तो आप लोग इसके पूरे लॉजिक को समझिए, ये ऐसा क्यों बनता है उसे समझने की कोशिश कीजिए, रटिए मत कि हाँ Head And Shoulder Pattern बन गया रट लेना है, ऐसा नहीं। तो अब देखिए समझिए कि अगर बहुत देर से एक मार्केट चला आ रहा है, अगर higher high higher low higher high higher low के फॉर्मेशन में आ रहा है, पकड़ ली पीछे से आ रहा है, यहाँ कहीं से आ रहा है, ठीक है। अब अगर ये हायर हाई बना, हायर लो बना, ठीक है, इस चीज को बहुत ध्यान से सुनिएगा आप लोग। हायर हाई हायर लो बना, हायर हाई हायर लो बना, बट अब ये लो नहीं बना, अब ये इसके आसपास कहीं आ गया, ठीक है। प्रीवियस जो स्विंग है, ये जो स्विंग है इसके आसपास आया। तो अभी क्या है, अभी भी ट्रेंड इंटैक्ट है, अभी भी ट्रेंड इंटैक्ट है। अभी हम नहीं कह सकते कि मार्केट रिवर्स होने वाला है, हो सकता है मार्केट यहाँ से ऊपर चला जाए, है ना, ये भी होता है। ये हायर हाई हायर लो बना, हायर हाई, अभी ये हायर लो तो नहीं बना, इसी लो के बराबर है, बट अगला हाई फिर से अगर ऊपर निकल गया तो हम कहेंगे ट्रेंड अभी भी कंटिन्यूएशन फॉर्म में है, अभी भी ट्रेंड अप ट्रेंड में ही है। बट अगर अब यहाँ पर ये हो जाता है ऐसे higher high higher low higher high, और ये प्रीवियस लो के पास कहीं खुला, उसके बाद फिर क्या है, ये हाई बनाया। अब ये जो हाई है पिछले हाई से लो है कि नहीं है, ये हाई पिछले हाई से लो है। और अब अगर यहाँ इसे मैं पूरा कनेक्ट कर देता हूँ, जिसे हमने समझा नेकलाइन, ठीक है, अभी हम लोगों ने यहाँ बात किया नेकलाइन। तो अब अगर इस नेक लाइन के पास मार्केट आ गया तो अब आप समझिए कि मार्केट यहाँ कहीं से ऊपर से आ रहा था, नीचे से आ रहा था, हायर हाई हायर लो के फॉर्मेशन में, बट अभी जो है यहाँ पे अब ट्रेंड जो है वीक हो रहा है, अब मार्केट जो है ऊपर और जाने के मूड में नहीं है, अब सेलर्स जो हैं वो हावी होने वाले हैं और बायर्स जो हैं वीक हो रहे हैं, अब आगे और कोई खरीदारी नहीं हो रही है, ठीक है। तो अब जब यहाँ पर जैसे ही ये लोअर हाई बना, लोअर हाई बना, तो हमें तुरंत तैयार हो जाना चाहिए कि अब हो सकता है ट्रेंड रिवर्स होने वाला है, अब अप ट्रेंड जो है हो सकता है डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट होने वाला है। तो जैसे ही ये नेक लाइन को तोड़ेगा, नेकलाइन को जैसे ही तोड़ता है तो ये हमें कंफर्मेशन मिल गया कि अब ट्रेंड रिवर्स हो गया, क्योंकि अभी हायर हाई हायर लो का जो फॉर्मेशन था खत्म हो गया। अब ये लोअर हाई, अब ये लोअर हाई बन रहा है और लोअर लो बनेगा अब, ठीक है। ये लोअर हाई, अब ये गया प्रीवियस लो को तोड़ दिया, अब ये हो गया लोअर लो हो गया, ये हो गया लोअर लो, ठीक है। जैसे ही वापस प्राइस ऊपर यहाँ आता है और यहाँ से रिजेक्शन लेता है, ठीक है, आप लोग इस चीज को बहुत अच्छे से समझिएगा। जब भी चार्ट में देखिएगा यहाँ कहीं कोई शूटिंग स्टार बन गया, ठीक है, पकड़ लीजिए मार्केट, जरूरी नहीं है कि मार्केट इसी नेकलाइन से रिवर्स हो जाए, हो सकता है थोड़ा ऊपर मार्केट जाए, बट यहाँ कहीं से रिजेक्शन सेलिंग आई जोर से और मार्केट क्लोज दिया, इस नेकलाइन के नीचे क्लोज दिया, तो ऊपर एक लंबी पूंछ बन जाएगी। तो इस पूंछ को क्या कहते हैं हम लोग, विक कहते हैं, ठीक है, या फिर हम लोग शैडो कहते हैं, राइट, विक कहते हैं या तो शैडो कहते हैं। तो जैसे ही ये शूटिंग स्टार या कुछ ऐसा बना जो कि बेरिश Candlestick है, उसके बाद मार्केट जैसे नीचे आना शुरू होता है तो हम यहाँ ही कहीं शॉर्ट कर देंगे। शॉर्ट यानी कि सेल, शॉर्ट और सेल दोनों एक ही होता है, ठीक है। हम सेल कर देंगे और इसके ऊपर का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। थोड़ा मैं क्लियर कर देता हूँ, क्या है ना, सारा रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। तो अब एक सेकेंड, हाँ, तो अभी अगर कहीं चार्ट में अगर आप देख रहे हैं ऐसे कि मार्केट नीचे कहीं से आ रहा है, higher high higher low higher high ऐसे करके बन के आ रहा है। अब हायर हाई बना, हायर लो बना और इस तरह से हाई बना। अब जो है इस लो के बराबर ये लो आ गया, बट इसको अभी तोड़ा नहीं है, ठीक है। अभी भी हायर हाई हायर लो की फॉर्मेशन में ही अभी इंटैक्ट है ट्रेंड। जैसे ही ये अगला जो हाई है वो अगर इस हाई को नहीं तोड़ पाया, इसके नीचे रहा, तो हम इसे कहेंगे लोअर हाई बन गया। जब लोअर हाई बन गया तो अब ये जैसे ही इसे तोड़ा, इसे जैसे ही तोड़ा मतलब ट्रेंड अब रिवर्स होने वाला है। तो अब लोअर ट्रेंड, अब आप अगर एग्रेसिव सेलर हैं तो आप यहीं कहीं शॉर्ट कर सकते हैं और यहाँ का अपना स्टॉप लॉस, तो ये स्टॉप लॉस काफी बड़ा हो जा रहा है। अगर आप एग्रेसिव सेलर हैं तो आप कर सकते हैं, बट अगर छोटा स्टॉप लॉस है तो तो ठीक है, अदरवाइज आप वेट कीजिए कि अगर ये जैसे ही टूटता है उसके बाद अगर एक रिटेस्ट करता है, प्राइस यहाँ कहीं आता है, उसके बाद अगर नीचे मार्केट यहाँ से रिवर्स हो रहा है तो आप यहाँ शॉर्ट कर दीजिए, यहाँ का आप रखिए अपना स्टॉप लॉस, ठीक है, यहाँ का होगा आपका स्टॉप लॉस। और मार्केट वन इस टू टू, आप कम से कम वन इस टू टू जो भी होगा यहाँ का आप रखिए अपना टारगेट, यहाँ का रखिए आप टारगेट, ठीक है। तो इसे ही हम लोग कहते हैं Head And Shoulder Pattern. ये होता है बुलिश, इसे हम लोग कहते हैं, जस्ट सेकंड, इसे हम लोग कहते हैं बेयरिश पैटर्न, ठीक है। इसे हम लोग कहते हैं bearish pattern, head and shoulder pattern को। उसी का उल्टा होता है इन्वर्टेड या इनवर्स बोलिए, ठीक है। इन मैं लिख देता हूं inverted head and shoulder pattern, ठीक है। पिछले वाले ही पैटर्न का ये उल्टा है, ठीक है। अब एक ऐसी नेकलाइन मार्क कर लीजिए और अब आप सोचिए कि मार्केट कहीं ऊपर से नीचे आ रहा है, ठीक है, लोअर हाई लोअर लो के फॉर्मेशन में आ रहा है, और अब ये जो लो बना फिर यहाँ आया और एक यहाँ हेड बना, ऐसे आया और ऐसे आया, ऐसे बना। इसे आप ध्यान में रखिए कि लोअर ट्रेंड में आ रहा था मार्केट, ठीक है। मार्केट यहाँ कहीं से आ रहा था, ये बना हमारा लेफ्ट शोल्डर, ठीक है, this one is left shoulder, ठीक है, ये लेफ्ट शोल्डर है, ये हेड बन गया और ये राइट शोल्डर बन गया। मेरी हैंड राइटिंग थोड़ी खराब है तो आप लोग काइंडली बेयर कीजिएगा, ठीक है। ये है राइट शोल्डर। तो अब अगर मार्केट यहाँ से एक लो बनाया, देन ये ऊपर गया हाई बनाया, लोअर हाई बनाया, अगेन ये लोअर लो बनाया, अब ये लोअर जो हाई है ये लोअर हाई नहीं बना, ये लोअर हाई क्या बना, ठीक इसी के पास आ गया है। और अब ये लोअर लो क्या बना, नहीं, इस लो के नीचे आया क्या, नहीं आया। तो अभी आप देखिए ये हायर हाई हायर लो के फॉर्मेशन में नहीं आ रहा है, हायर हाई हायर लो, और अब जैसे ही इसे तोड़ेगा तो ट्रेंड तो रिवर्स हो जाएगा ना, ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा, उसके बाद फिर तो मार्केट इस डायरेक्शन में निकलने वाला है। और जब हायर हाई हायर लो के फॉर्मेशन में जब मार्केट जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, अप ट्रेंड, है ना, उसे हम कहते हैं अप ट्रेंड। तो मार्केट यहां से क्या हुआ कि यहां से आया और जैसे ही ये निकला ये ट्रेंड यहां से चेंज हो गया। तो इसे हम लोग कहते हैं बुलिश। ये जो है पैटर्न ये बुलिश पैटर्न है, ठीक है, ये बुलिश पैटर्न है। सो, आप लोग हमेशा याद रखिएगा कि हेड एंड शोल्डर जो हो गया, जो ऐसे होता है, ये हमेशा बेयरिश सिग्नल देता है, मतलब मार्केट नीचे जाएगा, और ऐसा कहीं फॉर्मेशन मिला आपको तो ये ऊपर की तरफ जाएगा, ये बुलिश हो जाएगा, ठीक है। और हाँ, एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि ये जैसे मैंने ड्रॉ किया है या जो फिर आप लोगों ने अभी गूगल में मैंने जो सर्च करके दिखाया, एग्जैक्ट वैसे ही आपको हमेशा नहीं मिलेगा। बुक में जो चीज़ें पढ़ते हैं हम ना, एकदम चार्ट में मार्केट में बिल्कुल वैसे ही फॉर्म नहीं होता। कभी हो सकता है हेड एंड शोल्डर पैटर्न ऐसे फॉर्म हो जाए, ठीक है, ऐसे कहीं फॉर्म हो जाए, इस इस तरह से हमेशा स्ट्रेट लाइन पे नहीं फॉर्म होगा। हाँ, कभी हो सकता है ये लेफ्ट शोल्डर तो छोटा है, ये ज़्यादा बड़ा है, फिर ये थोड़ा और छोटा है, तो आपको समझना पड़ेगा। जितना ट्रेड लेंगे ना, ट्रेड लेते लेते आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ये हेड एंड शोल्डर फॉर्म हो रहा है, ठीक है। जितना ज़्यादा ट्रेड लेंगे उतना ज़्यादा आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि क्या फॉर्म हो रहा है, ठीक है। अब आते हैं आज का हम Bank Nifty खोल लेते हैं, ठीक है। आज देखिए मैंने आप लोगों को कहा है कि मार्केट में कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आप लोगों को समझ के रखना होगा कि कभी भी मार्केट के पीछे मत भागिए आप, ठीक है। कभी मार्केट तेजी से भाग रहा है ऊपर तो आप जल्दबाजी में पकड़ लिए कि चलो हम यहीं पे बैठ जाते हैं, यहाँ से राइड करेंगे ऊपर। हो सकता है मार्केट वहाँ से रिवर्स करे और आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाए और आपका लॉस हो जाए, ठीक है। या मार्केट बहुत नीचे गिर रहा है और आपको लग रहा है बहुत देर से गिर रहा है, चलो शॉर्ट कर देते हैं या सेल कर देते हैं, नीचे की तरफ कुछ कमाई हो जाएगी। तो ऐसे कभी भी मार्केट के पीछे मत भागिए, आप इत्मीनान से बैठिए। मार्केट छः घंटे तक खुला रहता है। अरे दोस्तों छः घंटे में आपको क्या एक या दो पैटर्न नहीं मिलेगा? नहीं तो एक तो पैटर्न, एक सेटअप तो बनेगा आपका। एक सेटअप काफ़ी है दोस्त। एक सेटअप में अगर आप ठीक ठाक क्वांटिटी में अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो एक सेटअप काफ़ी होता है, ठीक है। एक दिन में आप रिच बनने का ना सोचो, ठीक है। तो अभी देखिए आज क्या हुआ, आज मार्केट देखिए खुला है कहाँ, यहाँ, ठीक है। आज मार्केट खुला है, ये रेड जो आज ट्वेंटी थर्ड है, तो आज हम बात कर लेते हैं ट्वेंटी थर्ड जून two thousand twenty three, ठीक है। आज Bank Nifty में कैसे क्या फॉर्म हुआ वो मैं दिखा देता हूँ। तो मार्केट यहाँ खुला, ठीक है, यहाँ खुला, थोड़ा ऊपर गया बट सस्टेन नहीं कर पाया, वापस नीचे आया, नीचे आने के बाद थोड़ा ऊपर गया, फिर नीचे, फिर ऊपर, और दिन भर मार्केट ऐसे ही ऐसे ही मूव करता रहा, ठीक है ना, एक जोन में ही मूव करता रहा, कहीं मौका नहीं दे रहा था एंट्री का, ना कहीं शॉर्ट करने का, ना कहीं बाई करने का, एंट्री नहीं दे रहा था। तो दिन भर काफी चौपी रहा मार्केट, बहुत चौपी रहा। तो आप एकदम पेशेंटली, एकदम पेशेंटली, मार्केट बहुत पेशेंस मांगता है, बहुत पेशेंस मांगता है, बैठे रहिए, बैठे रहिए। बहुत लोगों को जल्दी रहती है ना कि अरे यहाँ ट्रेड बन रहा है, यहाँ ट्रेड बन रहा है, मत जल्दबाजी ना करो, जब तक आपका ना सेटअप नहीं आएगा आप कुछ मत करो, ठीक है, बैठे रहो, देखो मार्केट में क्या हो रहा है। हायर हाई बनाया, हायर लो बनाया, हायर हाई बनाया। अब देखो पिछले, मैं ड्रॉ कर देता हूं, आप लोगों को चीजें समझ में आती रहेंगी, ठीक है। यहाँ ड्रॉ कर दे रहा हूं, ठीक है। अभी देखिए हायर हाई बनाया, ठीक है, हायर हाई बनाया। अभी क्या है, हायर हाई हायर लो के फॉर्मेशन में जाना चाहिए था ना, बट इसी लो के पास वापस आ गया मार्केट, यहाँ मार्केट रुक गया है। और अब देखिए अगर यहीं हेड लेफ्ट शोल्डर बन रहा है या राइट शोल्डर बन रहा है और ये फिर यहाँ आ गया, तो अब क्या लग रहा है कि मार्केट यहाँ से फिर ये देखिए पिछले हाई को तोड़ा नहीं है, पिछले हाई को नहीं तोड़ा मार्केट, वापस मार्केट नीचे आ गया, ठीक है ना, वापस मार्केट नीचे आ गया। तो मैं क्या सोच रहा था, अभी अगर इसे तोड़ेगा तो ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है कि नहीं, तो जैसे ही तोड़ेगा इसे और रिटेस्ट करेगा तो फिर मैं यहाँ शॉर्ट करूंगा और यहाँ कहीं का मैं टारगेट रखूंगा, ठीक है। बट ऐसा हुआ नहीं हुआ, हायर हाई बनाया, हायर लो बनाया, हायर हाई बनाया, हाँ, फिर देखिए लो, उसी लो के पास आके सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद वापस ये अगर ऊपर जाता तो चलो ठीक है, फिर हायर हाई की फॉर्मेशन देखते कहीं पे अगर एंट्री मिलती, लेकिन फिर लोअर लो बना दिया पिछले हाई से नीचे, और फिर आके उसी लो के पास यहाँ सपोर्ट लिया, फिर मार्केट ऊपर चला गया, हायर हाई बनाया, हायर लो बनाया, तो मुझे लगा चलो हायर हाई हायर लो बनाया, इसके ऊपर जाके मार्केट अगर निकल के सस्टेन करे तो फिर मैं देखूंगा फिर बाइंग की तरफ, लेकिन फिर मार्केट वहां से नीचे आ गया। तो जब ऐसे ही मार्केट दिन भर कर रहा है तो आप ना जल्दबाजी ना करो, आप वेट करो, आप अपना सपोर्ट लाइन मार्क करो, Trend line मार्क करो, जहां जो मिलता रहेगा ना रिमूव कर करके मैं दिखा रहा हूं आपको, जस्ट अ सेक, आपको दिखा देता हूं एक ही चार्ट में। हाँ, जैसे ही आपको जो मिलता रहेगा ना आप मार्क करते रहिए। यहाँ पे जैसे आपको सपोर्ट बना, एक बार मार्केट ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, यही सपोर्ट लिया, तो आप तुरंत एक मार्क कर लो, सपोर्ट लाइन आप ड्रॉ कर लो। फिर आप देख, देखते रहिए, आप देखते रहिए चार्ट को छोटा करके बड़ा करके देखते रहिए कि हाँ आपका कुछ और सेटअप बन रहा है। तुरंत आप ड्रॉ कर लीजिए, यहाँ पे, यहाँ तुरंत ड्रॉ कर लीजिए कि देखिए एक आपका Trend line बन रहा है, ठीक है, ये एक Trend line बन रहा है, बन रहा है Trend line, ये Trend line बन रहा है। अभी कई लोगों को लगेगा कि हाँ यहाँ से Trend line एक टच हुआ, दो टच हुआ, तीन टच हुआ, अब ब्रेकआउट तो दिया नहीं, यहाँ पे जाकर ब्रेकआउट दिया, ये ग्रीन कैंडल, ठीक है, दिस वन, ये कैंडल ने ब्रेकआउट दिया, ठीक है। अब जब यहाँ से ब्रेकआउट, यहाँ पे इसे ब्रेकआउट पकड़िए तो यहाँ से लेके यहाँ तक का आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे होगा, यहाँ स्टॉप लॉस होगा। और जो नेक्स्ट जो हमारा टारगेट होता है, हमेशा याद रखिएगा कि अगर Trend line टूटता है तो तुरंत जो इमीडिएट जो रेजिस्टेंस जो होगा ये होगा रेजिस्टेंस, ठीक है। तो अगर ये रेजिस्टेंस ये है यहीं पे, तो हमें क्या यहाँ पे बाइंग करनी चाहिए? मैंने आप लोगों को कई बार बताया है कि बाइंग जब भी आप करोगे तो आप लोग ध्यान रखोगे कि इमीडिएट कोई रेजिस्टेंस ना हो, और अगर आप कोई शॉर्ट कर रहे हैं तो आप ध्यान रखिएगा कि इमीडिएट कोई सपोर्ट ना हो वहां पे, ठीक है। कम से कम अगर यहाँ शॉर्ट करें तो मेरा हाँ सब यहाँ तक मुझे कुछ नहीं, मतलब यहाँ तक टारगेट मुझे मिले, ठीक है। अभी अगर मैं यहाँ पे एंट्री लेता, यहाँ पर एंट्री लेता तो स्टॉप लॉस मुझे यहाँ का रखना होता। कितने पॉइंट का है स्टॉप लॉस ये आप देखिए, एक सेकंड, आप देखिए स्टॉप लॉस मेरा कितना होता अगर यहाँ पे मैं बाई करता तो स्टॉप लॉस होता 80 पॉइंट्स का, 80 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस होता, और टारगेट कितना होता मेरा, टारगेट होता 20 पॉइंट का। तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो ठीक है क्या? बिल्कुल ठीक नहीं है, बिल्कुल ठीक नहीं है। तो हमें वो भी देखना है कि मेरा क्या रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। नहीं बैठेगा तो हम ट्रेड नहीं लेंगे ना, नहीं लेंगे। चलिए इसे रिमूव करते हैं। तो अभी क्या हुआ कि दिन भर मार्केट ऐसे घूमता रहा, घूमता रहा, ठीक है।
तो जब मार्केट यहाँ पे ऐसा बनता रहा, मैं ढाई बजे के आसपास, ढाई बजे के आसपास मुझे जाके मेरा पैटर्न मिला, मैंने इसको तुरंत मार्क किया, इसे मैंने मार्क किया, ठीक है। Trend line कैसे मार्क होता है आपको बताया, बता चुका हूं, ठीक है। जो एकदम स्विंग लो होगा या जो स्विंग हाई होता है, जब ऊपर की तरफ होता है हम स्विंग हाई पकड़ते हैं, जैसे मैं आपको दिखा देता हूं Trend line, ये स्विंग हाई जब होगा तो हम लोग बाइंग की तरफ सोचते हैं, ठीक है, बाइंग की तरफ कि हाँ मार्केट अगर इसे ब्रेक करता है तो हम ऊपर निकलेंगे। तो हमेशा स्विंग हाई जो होता है उसे हम लोग टच करते हैं, ठीक है, और नीचे जो होता है स्विंग लो, तो यहाँ पे जितने स्विंग मैक्सिमम स्विंग लो को मैंने टच कर दिया, एक टच हो गया, मैं मार्क कर देता हूँ, एक देखिए स्विंग लो टच हुआ, दो स्विंग लो टच हुआ, तीन स्विंग लो टच हुआ, ये भी इसे पकड़ लीजिए, ये फिफ्थ स्विंग लो टच हुआ। अब देखिए ब्रेकआउट तो दिया था नीचे, लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया, क्लोजिंग दिया इसके ऊपर, ठीक है, क्लोजिंग दिया इस Trend line के ऊपर, है ना, एक हैमर ही बन गया ये, हाँ। तो एक टच हो गया, दो टच हो गया, तीन टच हो गया, चार टच हो गया, तो इतने सारे टच हो गए हैं। तो अब तो आपको समझना चाहिए कि जितना सपोर्ट लाइन जितनी बार टच होता है वो वीक हो जाता है। बार बार आके अगर यहाँ धक्का लग रहा है, बार बार धक्का लग रहा है, नॉक हो रहा है, बार बार हो रहा है, तो अब ये सपोर्ट वीक हो गया है। अब अगर टूटेगा तो हमें टारगेट आराम से मिल जाएगा नीचे, ठीक है, वन टू टू का। तो जैसे ही ये टूटा, जैसे ही आप ये देखिए इसके नीचे आया, मैं मार्क कर देता हूं, ये जैसे ही रेड कैंडल नीचे आके यहाँ इसके नीचे क्लोज दिया, मैंने यहीं पे शॉर्ट कर दिया, मैंने यहीं शॉर्ट कर दिया। और कितने बजे का कैंडल है ये? ये दो बजे का कैंडल है, ठीक है। तो मैं दो बजे तक मैं वेट किया, तो आपको वेट करना पड़ेगा मार्केट में। जैसे ही ये नीचे कैंडल क्लोज किया, मैंने शॉर्ट किया और यहाँ कहीं का, क्योंकि आपको समझा देता हूँ, ये देखिए, ये जो छोटा कर दे, कर देता हूँ, मैंने यहाँ शॉर्ट किया और मैंने यहाँ क्यों अपना डाला था स्टॉप लॉस, क्योंकि आप देखिए हेड एंड शोल्डर में क्या है, ये सॉरी ये मैंने मार्क कर लिया था, ठीक है, ये मार्क कर लिया था। अभी मैं दिखाता हूँ हेड एंड शोल्डर, ये लेफ्ट शोल्डर बना था, ठीक है, ये लेफ्ट शोल्डर बना था, ये हेड बना था और ये राइट शोल्डर बना था, ठीक है, लेफ्ट शोल्डर हेड बना था। मेरी ड्राइंग थोड़ी खराब है तो आप लोग थोड़ा सा बेयर कीजिएगा, हाँ। और ये राइट शोल्डर बना था, मैं लिख देता हूं लेफ्ट शोल्डर, ठीक है, ये हेड बना और ये राइट शोल्डर बना, ठीक है। तो जब ये लेफ्ट शोल्डर बना, ये हेड बना और ये राइट शोल्डर बना और ये नेक लाइन जो है, नेक लाइन को बार बार आके टच कर रहा है, एक टच, दो टच, तीन टच, चार टच, पांच टच, अब छठवां टच यहाँ पे हुआ, ब्रेकडाउन दिया। तो अब हमें तो क्लियर सिग्नल मिल गया है कि ये तो बियरिश पैटर्न है, मार्केट यहाँ से रिवर्स होने वाला है। तो जैसे ही यहाँ पे शॉर्ट हुआ, सॉरी ब्रेक हुआ, मैंने यहाँ शॉर्ट किया, यहाँ का अपना स्टॉप लॉस लिया और मेरा वन इस टू टू का यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड था, ठीक है। मेरा बहुत मुश्किल से यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड मेरा मिला, मैं दिखा देता हूँ, सॉरी, हाँ ये एकदम बहुत टाइट था, बहुत टाइट, मतलब यहाँ पे जाके सोचिए, यहाँ जाके बहुत परेशानी हुई कि इस टारगेट को लेने में, ठीक है। मार्केट जो है, मार्केट जो है इतने जोन में इतना देर तक कंसोलिडेट किया ना, और जो ऑप्शन बायर होते हैं उनकी धड़कनें बढ़ जाती हैं, क्योंकि जब मार्केट यहाँ से आके ना जब उतना ऊपर जाता है ना तो आपका प्रीमियम बहुत कम हो जाता है, ठीक है ना। इतना तेजी से प्रीमियम घटता है ना ढाई बजे के बाद। लेकिन मेरा स्टॉप लॉस यहाँ तक था, मैंने सोच के रखा था अगर ये ऊपर जाएगा तो कोई बात नहीं, मैं स्टॉप लॉस यहाँ हिट कराऊंगा, मतलब अपना दूंगा स्टॉप लॉस, मार्केट से बाहर हो जाऊंगा, कोई बात नहीं, ठीक है। लेकिन मार्केट ठीक यहीं से, यहीं से रिवर्स हो गया, यहाँ तक आया। और मैंने आपको बताया था ना कि जब हेड एंड शोल्डर बनता है, हेड एंड शोल्डर बनता है और जब ये राइट शोल्डर ब्रेकडाउन देता है, नीचे जब ब्रेकआउट बोलिए चाहे ब्रेकडाउन बोलिए देता है, उसके बाद जब रिटेस्ट होता है, अब ये रिटेस्ट जरूरी नहीं कि यहीं से घूम जाए, हो सकता है ऊपर तक आए, लेकिन यहाँ से सेलिंग आई और मार्केट फिर नीचे जाके क्लोज हुआ, ठीक है। तो देखिए मार्केट यहाँ तक गया था, लेकिन यहाँ से सेलिंग आई, सेलिंग आई, सेलिंग आई और जाके क्लोजिंग मिला यहाँ पे, ठीक है ना। तो इस तरह से क्या है, आप यहाँ पे भी शॉर्ट कर सकते थे, या फिर जैसे ही आपको यहाँ से रिटेस्ट करके आए आप यहाँ पे कहीं शॉर्ट कर सकते थे, शॉर्ट करके यहाँ पे आप अपना स्टॉप लॉस इसके ऊपर रख लेते, ठीक है। तो इस तरह से टारगेट पूरा हुआ। तो इस तरह से आप लोगों को मार्केट में जितना आप ट्रेड लेंगे ना, आप सारे चार्ट पैटर्न्स को आ, समझ पाएंगे, ठीक है, कि बुलिश पैटर्न क्या है, बेरिश पैटर्न क्या है। और जितना हो सके ना आप लोग Candlestick के बारे में पढ़िए, आप लोग Chart pattern के बारे में पढ़िए। अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ आप लोगों को डिटेल में इसके बारे में समझना है तो आप लोग कमेंट कीजिए। जितना आप कमेंट करेंगे कि हाँ मुझे इसके बारे में डिटेल में समझना है, तो मैं उसके बारे में प्रॉपरली मैं एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा, जो कि आप सब लोगों के लिए सुविधा होगा, ठीक है। क्योंकि नए जो बच्चे आते हैं ना मार्केट में, जो नए ट्रेडर आते हैं, उनको बहुत प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पाती, वो समझ नहीं पाते हैं कैसे ट्रेड लेना है, कौन सा क्या Chart pattern बन रहा है, कैसे बन रहा है, क्यों बन रहा है, उसके पीछे का लॉजिक समझ नहीं पाते हैं। तो मैंने आप लोगों को होपफुली आज समझाया कि कैसे अप ट्रेंड जब रिवर्स होने वाला होता है तो उसे उस टाइम में जो पैटर्न बनता है उसे हम लोग कहते हैं हेड एंड शोल्डर पैटर्न। और भी ऐसे बहुत सारे पैटर्न हैं जो कि रिवर्सल पैटर्न कहलाता है, कि जैसे मार्केट में रिवर्सल आएगा वहां पर एक पैटर्न बन जाता है, ठीक है। तो उसके बारे में और भी डिटेल्स में मैं वीडियो बनाऊंगा, आप लोग कमेंट देते रहिए कि जो आपको ज़रूरत हो आप बताइए, मैं उसके अकॉर्डिंगली मैं वीडियो बनाऊंगा।
तो एनीवेज फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और अच्छा लगा तो काइंडली इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मैक्सिमम लोगों तक शेयर कीजिए, क्योंकि जितने लोगों तक पहुंचेगी चीज़ें उतने लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलेंगी और उसका उनका लॉस कम होगा, ठीक है। क्योंकि मार्केट में यहाँ पे ट्रेडर लॉस बहुत ज़्यादा कर रहे हैं क्योंकि उनके पास नॉलेज नहीं है, प्रॉपर गाइडेंस नहीं है, तो लॉस ज़्यादा करते हैं। और हो सके तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं पर मैं कंप्लीट करता हूँ। हाँ, थैंक यू सो मच।